आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो प्रिय छात्रों, आज हम इस वीडियो में आपको कक्षा ग्यारह sociology समाजशास्त्र के सभी विकल्प प्रश्नों के उत्तर बताने जा रहे हैं। आप वीडियो ध्यान से देखें और सुनें और आशा करते हैं आपका यह पेपर बहुत अच्छा गया हो और आपने कॉपी में सही उत्तर लिख दिए। अब आप मिलान कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं कि आपके कितने उत्तर सही हुए हैं। तो देखो, सबसे पहले पेपर में आपसे क्या पूछा था, समाजशास्त्र क्या है? तो समाजशास्त्र एक समाज का विज्ञान होता है। समाजशास्त्र एक समाज का विज्ञान होता है। तो ये वाला आपको सही करना था, ठीक है। और समाजशास्त्र के पिता कौन थे? आगस्टम थे, आप सभी जानते हैं। फिर इतिहास को अतीत का समाजशास्त्र किसने कहा? तो इतिहास को अतीत का समाजशास्त्र कहा था जॉन हावर्ड ने। और देखो फिर आपसे और कौन-कौन से प्रश्न पूछे थे वो देख लेते हैं। फिर आपसे पूछा था कौन सी संस्थाएँ सामाजिक तथ्यों का गठन करती हैं, ठीक है। तो शिक्षा, कानून, धर्म, ये सभी सामाजिक संस्थाओं का निर्माण करती हैं, सभी जरूरी हैं। फिर आपसे पूछा था कि इमाइल दुर्खीम का जन्म किस देश में हुआ था? तो जो इमाइल दुर्खीम थे तो इनका जन्म जो है फ्रांस में हुआ था। और फिर आपसे पूछा है आत्महत्या का सिद्धांत किसने दिया? तो आत्महत्या का जो सिद्धांत है ये दिया था इमाइल दुर्खीम ने। तो आप समझ गए कौन कौन से उत्तर आपके सही थे। तो पहले में आपका सही था समाज का विज्ञान और दूसरे में सही था आपका जॉन हावर्ड, इतिहास का अतीत का समाजशास्त्र कहा था। फिर इसका सही उत्तर था आपका ये सभी। और फिर इमाइल दुर्खीम का जन्म कहाँ हुआ था? ये फ्रांस में हुआ था, ये वाला सही था। और आत्महत्या का सिद्धांत जो है इमाइल दुर्खीम ने दिया था। और फिर आपसे फिर रिक्त स्थान पूछे थे प्रश्न क्रमांक दो में। तो देखो आपको साफ नहीं दिख रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हम आपको बोल करके बता रहे हैं। सामाजिक समूह व्यक्तियों का क्या है? क्या है? संग्रह है, ठीक है, संग्रह है। तो यहाँ आपको क्या लिखना था? संग्रह यहाँ पर लिखना था खाली स्थान में, ठीक है। और फिर सामाजिक नियंत्रण अनौपचारिक और, और तो यहाँ आपको औपचारिक लिखना था, ठीक है, ये वाला औपचारिक सही है आपका। फिर है प्रदत्त परिस्थिति का आधार, तो क्या है? तो प्रदत्त परिस्थिति का आकार होता है आपका जन्म, ये वाला सही था आपका, ठीक है। फिर है समाज में सामाजिक तनाव का प्रतिफल है, तो ये हिंसा है, ठीक है। और फिर है गाँवों में सामाजिक गतिशीलता होती है, बहुत कम होती है। तो एक बार पुनः बहुत जल्दी से देख लेते हैं अपन कौन कौन से आपके सही थे। देखो सामाजिक समूह व्यक्तियों का क्या है? संग्रह है, ये भरना था। फिर सामाजिक नियंत्रण अनौपचारिक और औपचारिक होता है, ये इसमें आपको औपचारिक भरना था। फिर प्रदत्त परिस्थितियों का आधार क्या है? जन्म होता है, शिक्षा नहीं होती, यहाँ आपको जन्म भरना था। समाज में सामाजिक हिंसा का प्रतिफल क्या है? हिंसा है। और फिर आपसे पूछा था गांवों में सामाजिक गतिशीलता होती है बहुत अधिक कि बहुत कम? तो बहुत कम होती है, क्योंकि यहाँ देखो जो मेलजोल होता है और जो, जो आदान प्रदान होता है विचारों का, तो वो कम होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बहुत कम। अब आपसे सत असत पूछे हैं तो इन्हें देख लेते हैं अपन। तो सामाजिक संस्था अमूर्त संस्था है, अमूर्त संस्था है, बिल्कुल अमूर्त संस्था है। तो इसमें जो है आपको ये आपका क्या है, ये आपका सत्य है। फिर, फिर है भारत में दूसरी राष्ट्रीय शिक्षा नीति सन 2001 में घोषित की गई, तो ये आपका असत्य, ये है आपका असत्य। फिर है समाज शास्त्री संस्कृति को जीवन जीने का एक तरीका मानते हैं, तो बिल्कुल सत्य है। फिर है भौतिक संस्कृति परिवर्तनशील होती है, तो ये भी आपका क्या है, सत्य है। और फिर, फिर आपसे अंतिम पूछा है डीपी मुखर्जी के अनुसार परंपरा एक परिवर्तनशील तथ्य नहीं है। यहाँ ध्यान देना है, डीपी मुखर्जी के अनुसार परंपरा एक परिवर्तनशील तथ्य नहीं है। तो मतलब डीपी मुखर्जी जो हैं, इन्होंने कहा है कि परिवर्तनशील तथ्य नहीं है, ऐसा इन्होंने कहा ही नहीं है। इन्होंने तो कहा है कि परिवर्तनशील हैं, और इन्होंने जो है, इन्होंने तीन तथ्य दिए, इन्होंने तीन तथ्य दिए, ध्यान रखो। इस तरह जो है ये आपका असत्य हो जाता है, ये आपका क्या हो जाता है, असत्य। ध्यान दें, ये आपका असत्य हो जाता है, क्योंकि जो डीपी मुखर्जी हैं इन्होंने परंपरा परिवर्तनशील के तीन तथ्य दिए थे और यहाँ लिखा है नहीं दिए थे, ठीक है, तो ये आपका असत्य है। अब हैं आपके एक शब्द एक वाक्य में उत्तर दीजिए। तो देखो, अगर आपको साफ नहीं दिख रहा है, कोई समस्या वाली बात नहीं है, आपको हम उत्तर तो बता रहे हैं, बोल बोल कर बता रहे हैं, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इस प्रश्न का उत्तर क्या है। तो देखो, सबसे पहले आपसे पूछा था जाति तथा वर्ग पुस्तक के लेखक कौन हैं, ठीक है। तो जाति एवं वर्ग पुस्तक के लेखक हैं, इनका पूरा नाम क्या था, जी एस घुरिये, ठीक है। जाति एवं वर्ग पुस्तक के लेखक का नाम है जी एस घुरिये, ठीक है। और फिर आपसे पूछा था प्रजाति किस प्रकार की अवधारणा है, ठीक है। तो इसको हम बोल के बता देते हैं, आप ध्यान से सुनें और कॉपी में लिख दें, या आपने लिख भी दिया है। प्रजाति से तात्पर्य मनुष्यों के ऐसे आनुवंशिक शारीरिक लक्षणों से है, प्रजाति से तात्पर्य मनुष्य के ऐसे आनुवंशिक शारीरिक लक्षणों से है जिनके आधार पर हम विश्व के मनुष्यों को विभिन्न श्रेणियों में बांट सकते हैं, ठीक है। अब है अपराधी जन्मजात होते हैं, किसने कहा? अपराधी जन्मजात होते हैं, किसने कहा? तो ए कहा था, ए कहा था आपका सी लोम्ब्रोसो। अपराधी जन्मजात होते हैं, ये कहा था सी लोम्ब्रोसो ने, ठीक है। अब है सत्ता का आधार क्या होता है? सत्ता का आधार क्या होता है? तो देखो इसका उत्तर क्या है, आप ध्यान से सुनें। आदेशों का ऐसा गुण, आदेशों का ऐसा गुण जिसे मानना बाध्यकारी होता है, आदेशों का ऐसा गुण जिसे मानना बाध्यकारी होता है, शक्ति के साथ जब वह वैधता प्राप्त कर लेती है तब वह सत्ता कहलाती है। इसके अलावा आपको और अच्छा उत्तर लगता है तो आप अपने मन से लिख सकते हैं। फिर आपसे पूछा था सांस्कृतिक विलंबना का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? तो सांस्कृतिक विलंबना का सिद्धांत आगबन ने दिया। किसने दिया? आगबन ने दिया। तो यहाँ आपको लिखना था आगबन, ये आपको यहाँ पर आगबन लिखना था। कहाँ लिखना था? सांस्कृतिक विलंबना का सिद्धांत। आपसे अब पूछी है सही जोड़ियाँ, ठीक है। तो देखो सही जोड़ियाँ देख लेते हैं। ए आपकी खंड का की सही जोड़ियाँ हैं और ए आपका है खंड खा, दोनों को मिलाना है आपको। देखो तो मिलाते हैं। प्राथमिक नातेदार, तो प्राथमिक नातेदार आपके पिता और पुत्र होते हैं। मातृ सत्तात्मक परिवार, तो मातृ सत्तात्मक परिवार है ये पाया जाता है खासी जनजाति में। कौन सी जनजाति? खासी जनजाति में, ठीक है।
फिर है आत्मदर्पण का सिद्धांत। तो आत्मदर्पण का सिद्धांत ये है आपका कूले ने दिया था। फिर नगरीय समाज, तो नगरीय समाज में क्या है, आर्थिक असमानताएं बहुत होती हैं, कोई बहुत पैसे वाला, कोई गरीब, ठीक है। फिर है जी एस घुरिये, तो जी एस घुरिये ने क्या है, जाति एवं प्रजाति के बारे में बताया था। तो इस तरह आपको यह सही जोड़ियाँ मिलानी थी। अब क्या है, जो मातृसत्तात्मक परिवार है, खासी नहीं दिख रहा है, आपको दिखाते हैं तो फिर ये मिट जाएंगे, तो ध्यान देना आप। ये देखो, ये लिखा हुआ है खासी। तो इस तरह आपकी सही जोड़ियाँ भी कंप्लीट हो गई हैं। अगर आपको किसी भी प्रश्न में कोई समस्या है तो आप कमेंट करके बताएं, हम आपकी पूरी समस्या का निदान करेंगे। इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।